नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश के लोगों को एक और झटका, आम आदमी की जेब पर जो है कैंची। तो क्या पूरी न्यूज़ है, जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है आपके सामने कि महंगाई की मार, सरसों रिफाइंड तेल 200 के पार, आम आदमी की जेब पर कैंची। तो हिमाचल प्रदेश में जो है सरसों के तेल के दाम में जो है दो सौ रुपये के जो है पार हो गए हैं। वहीं रिफाइंड भी महंगा हो गया है। शिमला में सरसों के तेल के दाम 210 से 220 रुपये और रिफाइंड के 150 से 210 रुपये प्रति लीटर के हिसाब से बिक रहा है। तेल के बढ़ते दामों के साथ साथ दालों के दाम भी 15 से 20 रुपये तक बढ़ गए हैं। साथ ही आटा और चावल भी 2 से 5 रुपये प्रति किलो बढ़ गए हैं। प्रदेश में आए दिन बढ़ रही महंगाई से आम आदमी बेहाल हो गया है। राज्य में जहां पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, वहीं राशन के दाम बढ़ने से आम आदमी की जेब पर अधिक आर्थिक बोझ जो है बढ़ गया है। दुकानों पर बड़ी इलायची सहित मसालों के दाम भी दो सौ रुपये प्रति किलो के हिसाब से बढ़ गए हैं। लोगों को जो है सब्जी का तड़का लगाना भी महंगा हो गया है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश में महंगाई की मार दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, जिससे जो है आम आदमी को जो है खर्चा जो है उठाना काफ़ी मुश्किल जो है हो रहा है। तो दोस्तों, ये थी अभी की जो है आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।